दिल्ली एनसीआर वालों पर भीषण गर्मी की मार पड़ रही है। दिन का पारा 45 डिग्री सेल्सियस के पार रहने की संभावना जताई जा रही है। आपको जानकारी देते हैं कि मौसम विभाग के मुताबिक अभी कुछ दिन पहले कुछ ही दिन राहत आसान आसान नहीं है कि दिल्ली एनसीआर में लू चलने का अलर्ट भी है और राहत के कोई भी आसार नहीं नजर आ रहे हैं। लगातार गर्मी बढ़ रही है, प्रचंड रूप लेती जा रही है और इसी में कहा जा रहा है कि घर से बाहर तभी निकलें जब बहुत ज़रूरी काम हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है इस वक्त, प्रचंड गर्मी। गर्मी की वजह से लोगों को परेशानियां भी हो रही हैं, घर से बाहर निकलने में गुरेज लोग कर रहे हैं। सैंतालीस डिग्री के आसपास पारा बताया जा रहा है और अभी आगे दिन भी कुछ ऐसे ही इतने ही गर्म रहने की संभावना है। अजीत हमारे सहयोगी जुड़े हुए हैं। अजीत, अभी क्या स्थिति है, क्योंकि टेम्परेचर बहुत हाई जा रहा है और लोगों को बाहर निकलने में भी बहुत तकलीफ हो रही है।
जी हाँ, बिल्कुल। देखिए, लगातार हम देख रहे हैं कि दिल्ली एनसीआर समेत जो कई इलाके हैं वहाँ पर जो तापमान है वो लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। हालाँकि मौसम विभाग की ओर से कहा जा रहा है कि आने वाले कुछ दिनों बाद यानी तकरीबन एक हफ्ते के बाद जो है थोड़े बहुत तापमान में गिरावट दर्ज की जा सकती है, लेकिन फिलहाल किसी भी राहत के आसार जो है वो नहीं जताए जा रहे हैं। जो आईएमडी की ओर से जानकारी मिली है और जो अलर्ट जारी किया गया है उसमें बताया गया है कि आसमान जो है साफ रहेगा, लेकिन जो धूप की किरणें होंगी वो काफ़ी ज़्यादा तेज होंगी। ऐसे में जो लोग दोपहर में निकलते हैं उनके लिए ये जो एक हीट वेव का काम करेगी और जो 20 से 30 किलोमीटर की रफ्तार से जब हवाएं, गर्म हवाएं चलेंगी तो लोगों की जो है परेशानियां इसमें बढ़ सकती हैं। अब वहीं दोपहर के वक्त हालांकि जो औसतन अधिकतम तापमान है दिल्ली का वो 45 डिग्री के आसपास बताया जा रहा है, लेकिन दिल्ली के कई ऐसे इलाके हैं जहां पर दोपहर के समय जो है तापमान 50 डिग्री सेल्सियस को छूता हुआ नजर आता है। हमने देखा है कि पीतमपुरा में भी किस तरीके से 47 डिग्री के ऊपर जो है अधिकतम तापमान गया था। नजफगढ़ में भी जो है 47 डिग्री से ऊपर तापमान जाता हुआ नजर आया था। तो तमाम दिल्ली के कई ऐसे इलाके हैं जहां पर जो अधिकतम तापमान है उसमें इजाफा होता हुआ नजर आता है। सुबह की बात करें तो सुबह से ही जो है सूरज की किरणें जो हैं वो लोगों को परेशान करने लगती है। सुबह लोग जब घर से निकलते हैं तो पसीने से तरबतर हो जाते हैं, यानी तापमान जो है सुबह से ही वो बढ़ता हुआ नजर आता है और दोपहर में जाके जो है वो 50 डिग्री सेल्सियस के आसपास जो है वो नज़र आने लगता है। तो मौसम विभाग की ओर से कहा गया है कि अभी कुछ दिनों तक ये जो पूरा हफ्ता है इसमें जो है कहीं ना कहीं जो तापमान है वो सैंतालीस डिग्री के आसपास जो है वो बना रहेगा। और कई हम देखते हैं कि दिल्ली के जो इलाके वहाँ का जो तापमान है वो सैंतालीस डिग्री से ऊपर भी पहुँचता हुआ नजर आता है। अगर दिल्ली के अस्पतालों की बात कर ले, क्योंकि हीट वेव की वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशानियां लोगों को होती है, ऐसे में जो लोग बाहर निकलते हैं काम की वजह से या फिर किसी और कारणवश, तो उनको लगातार ये कहा जाता है कि गर्मी से बचने के लिए तमाम उपाय जो हैं वो करते हुए चलें। आप अपने साथ पानी की बोतल, नींबू पानी या जो टॉवल होती है या गमछा होता है वो अपने।
आगे अजीत, और कितने समय तक इसी तरह से टेम्परेचर हाई रहेगा, इसके बारे में क्या अनुमान है और कितने दिन तक ऐसे ही रहने वाला है?
देखिए, फिलहाल अभी जो एक हफ्ते का जो शेड्यूल है उसमें ये बताया गया है कि जो तापमान है दिल्ली का वो अधिकतम जो तापमान है वो 45 डिग्री जो है वो औसतन दर्ज किया जाएगा।
हम्म।
दिल्ली के कई इलाकों का तापमान औसतन तापमान से भी ऊपर जाता हुआ नजर आता है, सैंतालीस अड़तालीस डिग्री तक जो है अधिकतम तापमान पहुंचता है। फिलहाल अभी जो एक हफ्ता का जो शेड्यूल है मौसम विभाग की ओर से उसमें किसी प्रकार के राहत के आसार जो है वो दिल्ली वालों को नहीं जताए गए हैं। हीट वेव की आशंका जो है वो जाहिर की गई है कि हीट वेव जो भी जो है वो एक हफ्ते के अंतराल में 20 से 30 किलोमीटर की रफ्तार से जो हवाएं चलेंगी वो सुबह से ही शुरू हो जाएंगी। और हम देखते हैं किस तरीके से जब सूरज ढल भी जाता है उसके बाद भी जो हीट वेव होती है, गर्म हवाएं होती है, उससे लोगों को जो है परेशानी झेलना पड़ता है। जी।
बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ बने रहिए अजीत, आपसे आगे भी अपडेट लेंगे।